हालो प्यारे बच्चों कैसे आप लोग तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग नीट प्रिवियर्स येर कोस्टिन से अब स्टार्ट करते हैं और पहला चेप्टर हम लोग आया बहुत कर लोगे मेरा पुरा समझ लोगे तो तुम्हें नीट के कोशन करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी या जो भी है तो चलो स्टार्ट करते हैं देखो मैं बहुत सिंपल तरीके से समझाता हूं रटी रटा ही बातें नहीं करता हूं कहता है लॉंग इनफाइनाइट इस्टेट कंड़क्टर फाइफ एंपियर करेंट अब हम लोगे पास इनफाइनाइट कंड़क्टर है जो जिसकी लेंथ इंफिनिटी है इसमें फाइ सेकेंड तो अब यह जो डिस्टेंस है वह 20 सेंटी मीटर है मतलब 202 मीटर इसमें पाइंट तो मीटर पर है इसकेंड अगर मेंगनेटिक फिल्ड में मूब कर रहा है तो वह फोर्ट फील करेगा obviously force field करता है कोई भी charge particle जिसके पास charge है अगर magnetic field में move कर रहा है तो वो force experience करेगा जैसे अगर infinite wire ऐसे है और उसके perpendicular ऐसे जारा charge particle तो उसके force लगेगा ठीक है उस force की magnitude और direction होती है तो अगर vector form में उस force की value लिके हैं तो Q V cross B होती है Q V cross B होती है तो जब यह force अगर उस charge particle पर देखोगे जो ऐसे आ रहा तो पहले देखो B की direction किदर है magnetic field किदर है अगर infinite wire ऐसे है तो right hand curl thumb rule से वो यहाँ पे magnetic field इदर आएगा ठीक है यहाँ पर magnetic field इदर आएगा और अगर उसके perpendicular हाँ अगर board के plane में देखोगे तो board के plane में देखोगे तो बाहर आएगा magnetic field बाहर आएगा और charge particle ऐसे जा रहा 90 degree पर है ठीक है देखो अभी यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे अगर यह wire ऐसे है तो यह ऐसे tangentially magnetic field इदर आगया और उसके perpendicular 90 degree पर ऐसा ठीक है तो यहाँ पर जो force है इस पे ऊपर लगेगा electron है तो force नीचे कर देगा electron के case electron है ना हाँ नीचे चलो तो वो तो direction magnitude देखो कि magnitude निकालने कि magnetic field की value निकालनी पड़े गया तो magnetic field की value कितनी होती है infinite वार की होती है mu not i 2 pi r अब कुछ नहीं हुआ और 90 degree है force velocity देखो बोर्ड के plane में velocity इदर है और magnetic field board के अंदर है समझेड़ा ना velocity इदर है magnetic field board के अंदर theta 90 क्या तो यह आजाएगा charge e, b और sin 90 तो sin 90 कितना हो गया तो यह आजाएगा e, b बागी कुछ नहीं है value रख दो तो force की जो value आजाएगी e की value रखो e, b और b की value रखोगे mu not i 2 pi r तो खुल मिलागे e, e, charge नहीं लेक्टान अवसारी value रख दो 1.6 इंटो 10 की power minus 19 Coulomb और velocity v point 2 और multiply करदो 4 pi इंटो 10 की power minus 7 और current i5 ampere divide करदो 2 इंटो 3.14 और radius की value कितना है तो radius मतलब perpendicular distance ये वाला perpendicular distance velocity 10 थी यहाँ पर तो यहाँ पर velocity जो है वो 10 थी प्यारे बच्चों this is the 10 तो यहाँ पर जो speed है speed है वो 10 आएगा और distance perpendicular distance जो है ये point 2 है तो ये जो बागी difficult वाला काम है ये तुम कर लेना तो force की जो magnitude आजाती है वो 8 इंटू 10 की power minus 20 Newton आजाता है ये वाला चीज ठीक है न अब लोग calculate करके देख लिया हूं मैं तुम कर लेना for which of the following bore model is not valid अब bore model बन रहा था तो उसमें एक जंसन लिया गया था बहुत सारे जंसन लिये गे थे मतलब उसमें से एक जंसन था कि यह जो आटम है जो model है अटामिक मॉडल वो single electron मतलब ऐसे system के लिए लगे गा है पहरे बच्चों जिसमें single electron हो तो single electron हो तो neon में के neon plus one में single electron होता है क्या neon neon की atomic number कितनी होती है 10 electron 10 proton होता तो एक ही electron तो बाहर गया तो 9 तो बच गया है हाइडोजन एटम में एक इलेक्टान होता है तो यह गलत है इसके लिए बोर मॉडल चाहिए इसके लिए नहीं होगा और इसके लिए हम हमारा जो इसलिए बस है वह insufficient है देखो टोटल एनर्जी हाइड्रोजन एटम है हाइड्रोजन एटम में टोटल एनर्जी अल्रेडी हमारे पास दिया हुआ है कि जो टोटल एनर्जी है electron का वह माइनस 3.4 electron volt चलो तो टोटल एनर्जी जो है काइनेटिक और प्रियौ ऑन पतैंटीक और पोटेंजियल निकालना है इस एनर्जी से में काइनेटिक और पनचील कैसे निकालेंगे तो अगर मैं काइनेटिक फजीक्स में इधर बहुत कामका अधी क्या निगालना बोलो kinetic energy, क्योंकि total energy, तो kinetic energy total energy is equal to minus times kinetic energy, तो total energy कितना minus 3.4 और minus kinetic energy, तो minus ने minus को खा गया, तो kinetic energy is equal to minus 3.4 electrical volt, तो यह जो kinetic energy है, या तो इसका मतलब भी यह हुगा कि kinetic energy, वैसे दियार, यह कभी सही नहीं हो सकता, क्वेन को करने की जरुद नहीं है का इनर्जी पूथा हlar ऊंपने स्फॉम्हाइशचा फिल्रूर्डu को करने की जरुद नहीं है इस सही नहीं होगा एस हमेशा और तो यह सही है यह सही है और इस ना धोन को आसед ने नाई aka इटेखे अगर यह फार्मूला किसी को याद नहीं है भोल जाता तो यह इना किये भी हो जाएगा कंसेट्स हो जाएगा तो चलो यहां से पोटेशिल एनरजी निकालो तो पोटेशिल एनरजी इस इकुल टुटल एनरजी कट डबल होगा टू टाइम्स तो टोटल एनर्जी कितना है माइनस 3.4 और यह मल्टिप्लाइड बाइट तो माइनस 6.8 इलेक्टो गोल्ट इस पोटेंशिल एनर्जी तो इस कोश्चन को बैसिकली दो मेकर से कर सकते हो एक तो पॉंसेट से कर सकते हो साइन से बीना यह सब किय यह हुए और दूसरा कर सकते हो यह रमायर कहानी चलो दे रैशिव अब दे को 2019 में भी इसी पर आया था और यह ऐसे मतलब यह पूरा अगर लेक्चर देख लोगे तो तुम्हें कोई दिक्कत नहीं आए गया काइनेटिक इनर्जी आफ टोटल एनर्जी अफ इलेक्टान इ माइनस काइनेटिक इनर्जी और देट इस पोटेंशल एनर्जी की आधा होती है यह बहुत इंपोडेन्ट पर्मुला यहां माइनस साइन लगा देते हैं तो अब इसमें रिलेशन इसमें रैशियो पूछा है तो यहां से गर मैं लिक हूँ तो टोटल एनर्जी मुझे मिल तो इसका मतलब यह हुगा कि total energy is equal to kinetic energy का जो ratio होता है वो minus one upon one हो जाएगा इधर minus one बच जाएगा ना यह kinetic energy इधर चलाएगा तो अब यहाँ प्याँ पूछा kinetic और total का ratio पूछा है तो kinetic और total का ratio लगाओगे तो one upon minus one हो जाएगा ठीक है तो मतलब one ratio one ratio minus one is the correct answer अगर यह पूरा लेक्चर देख लोगे तो तुम्हें कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी याद the ratio of the wavelength of the last line of bomber series to last line of Lyman series अब आपको रेशियो निकालना लास्ट लाइना बामर और लास्ट लाइना लाइमन इस टाइब के question बहुत ज़्यादा पूछा जाता कई बार पूछा गया है same पूछा जाएगा similar पूछा जाएगा और यह बहुत बार आपको solve करने को इधर आएगा तो यह हम एक बार अच्छे से आपको समझा देते हैं इसको समझ लो लाइमन सीरीज कब बनता है यह energy labels होते हैं n is equal to 1 n is equal to 2 n is equal to 3 n is equal to 4 और इधर है n is equal to 5 लाइमन सीरीज तब बनता है जब n is equal to ground level में jumping होगी उपर से तो यह लाइमन सीरीज बनते हैं जो photons radiate होते हैं उनसे जो सीरीज बनता है उसको हम लाइमन सीरीज बोलते हैं लाइमन सीरीज में लाइमन की अगर बात करोगे तो लाइमन की बात करोगे तो n is equal to 1 में jumping होगी और कहां से jumping होगी तो लawsक में ल॥ो पूल थो थृटिकली डट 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 그거 भीगकर तो आप देखो लाइमन सीरीज का सिरीज का रस्यों कानला वेवल लेंगत duy लास्ट लाइम यह उट लाइमन skin को तो यह में जम्पिंग होई तो लाईमन सीरीज जो रेडियाशन निकलेगा फोट़न निकलेगा उसकी एक फिक्स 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 होगी तो वो एक फिक्स लाइन मनाएगा इस्पेक्टरम पर ठीक है तो उसको हम बोलते हैं सबस्क्राइब करें यर्य का मिंपन सिर्ज या ऐसे पूज़ दे फस्ट वेवलेंट इन लाइब रॉस्ट फो टॉन इन लाइब करेंसी या फिरिकैंद नाइब करेंट इसे यह फेस्ट नाइब करेंसी। यह n is equal to 3 में अगर jumping हुआ, n is equal to 3 से 1 में jumping हुआ, 3 से 1, तो second line of Lyman series, second photon generated, second wavelength, second frequency, second radiation, ठीक है, अब इसी तरह से यह third line, तो यह आपको समझ में आ गया होगा, चलो, तो यह last line कब होगा, तो Lyman के अगर बात करोगे, तो last line तब बनेगे, यह last photon, जब n1 तो value 1 है, और n2 की value कितनी होजाएगी, इन्फाइनाइट होगी, तो अब हम एक formula पढ़के आए है, 1 upon lambda, क्या है, wavelength का ratio निकालने हो, तो 1 upon lambda is equal to, कोई सा है, last line, Lyman series, अब R और Z square, ठीक है, 1 upon n1 square, यहाँ, n1 square, यहाँ, n1 square, और 1 upon n2 का square, ठीक है, बराबर, तो यहाँ से R और Z का square, और 1 upon 1 का square, minus 1 upon infinity का square, तो कुल मिला के R Z आ जाएगा, that is 1 upon lambda 1, मतलब, lambda 1 की जो value आ जाएगी, वो, lambda 1 की जो value आ जाएगी, यहाँ से, वो आ जाएगी, 1 upon R Z square, तो यह जो है, this is basically, वो कुछ नहीं है, first wavelength of the Lyman series, R Z square, चलो, अब बात करो, लाइमर हो गया, बामर की बात करो, बामर जो होता है, वो visual region में लाइग करता है, लाइमर जो होता है, वो ultraviolet region में लाइग करता है, यह सब याद रख लो concept, तो यह जो, यह जो एन इसकॉल टू में जंपिंग होगी, तो कहां से जंप करेगा भाई लेक्टा, क्यों जंप करेगा, क्योंकि करता है, तो यह जो यह जो जो जंपिंग होगी, बामर सीरीज के spectrum में लाइग करेंगे, तो बामर सीरीज वीजिबल राइंग में लाइग करता है, उसमें colors भी आएंगे, चलो, तो यहां से अगर बामर सीरीज की बात करोगे, तो बामर सीरीज में जंपिंग तब होती ही, यहां जो फोटान जंपिंग होगा, वो फोटान मैं बोलुँगा, फर्स्ट वेवलेंट आप दा बामर सीरीज, फर्स्ट ट्रांजिशन आप बामर सीरीज, या first frequency of bomber series या समझे दो ना first photon of bomber series का generate हो गया तो अलग अलग types इसको पूछा जाए अब यहां हमें last वाले last last line ठीक है यह first line और last line कब होगा जब n1 की value 2 होगी और n2 की value infinity होगी तो 1 upon lambda वाला formula लगा दो तो rz whatever 1 upon n1 square मतलब यह 4 minus 1 upon infinity square मतलब यह आजाएगा rz square upon 4 1 upon lambda 2 मतलब lambda 2 की जो value आजाएगी आजाएगी 4 rz square this is what this is the lambda 2 first last line of the bomber series this is the last line आप लाइमन सीडीज अब हमें किसका किसका रेसीव निकालना है bomber to limon निकालना मतलब lambda 2 upon lambda 1 निकालना मतलब 4 upon rz square और divide कर दूं rz square से तो rz square ने rz तो फोर इसका final solution है तो आई होप कि आपको clear हो गया होगा the four is final solution that is fourth option सही है चलो कहता है electron hydrogen atom jump from third orbit to second orbit अब एक electron hydrogen atom में third orbit से second orbit में jump कर गया है तो चलो पहले इसका हम बना लेते हैं n is equal to 1 यहां से n is equal to 2 और यह n is equal to 3 और यह n is equal to 4 और यह n is equal to 5 चलो इतना हमारे लिए बहुत है करता third orbit से second orbit में jump किया और hydrogen atom है जेट की value 1 है तो चलो थर्ड से jumping करा देते हैं third से second में तो third से second में jumping हो गया यह वाली transition तो कुछ energy निकली होगी it emit a photon यहां से जो photon emit हुआ उसकी wavelength लेमडा है ऐसा यह कह रहा है कहता है वेन इट जंप फ्रॉर्थ आर्बीर टू थर्ड कोर्रस्पोंडिंग वेवलेंद अब फॉर्थ से अगर थर्ड में jumping हुआ फॉर्थ से थर्ड में अगर jumping हुआ तो जो नया wavelength जन्रेट हुआ that is lambda dash मान लेता हूं यह lambda dash हम लोगो निकालना है calculate करना है अब इस question को देखो 50-50 वाला rule जो मैं बताता हूं 50-50 option में भी कर सकते हो by using the concept क्योंकि अगर मैं इधर से हम सबको पता है इधर से ground से ऊपर जाते हैं तो total energy तो increase होती है लेकिन consecutive energy difference यह जो energy का difference है ठीक है दो आर्बिट के बीच energy का जो difference डेल्टा ई यह जो चीज होती है वो decrease होती है और total energy increase होती है लेकिन consecutive energy difference decrease होती है तो consecutive अगर energy difference decrease होती है तो देखो 3 से 2 में jump हुआ है तो यहां से ज्यादा energy निकलेगी और अगर 4 से 3 में jump हुआ तो उससे कम energy निकली होगी तो जो lambda है that is energy is equal to energy generated it यहीपन लेमडा होता है तो अब जब फॉर से यहां से जब फॉर से 3 में jumping होगी तो कम energy generate होगी तो lambda क्या होगा कम होगा सरी स्थे कम energy generate होगी तो lambda क्या होगा जादा होगा मतलब लेमडा डाएस will be greater than इनरज़ी डिफेरेंस कम है जब कीए इनरजी डिफेरेंस जिदे आप रहा हैं यह वह कभी सैंहीं नहीं और यह सकता Everybody यह सही है यह 50-50 अपने concept से हम लोग कर लिए और यह concept सीख लो याद कर लो बहुत सारे question बीना जहां लोग struggle करेंगे जहां जो नौर्मल लोग है वो struggle करेंगे और तुम क्या करोगे तुम उनसे बहुत आगे निकल जाओगे बस यूँ एक लाइन में question करके तो यह concept याद कर लो मतलब समझ लो तो यह अब यहां से actually 50-50 वाला रूल तो लग गया पर हमारे पास दो आगया तो यहां पर तो हमें calculate करना ही पड़ेगा तो चलो calculate कर लेते हैं कोई दिक्कत वाली बात है नहीं हम लोग करना जानते हैं तो लगा देते हैं दोनों transition के लिए वन अपन लैमडा पहले के लिए देखो वन अपन लैमडा इस उक्वल टू वन अपन लैमडा यहां से कर देखोगे तो रिगबर एक constant R और hydrogen है तो Z की value 1 हो गई और 1 अपन कहां से कहां jumping होगा फर्स्ट में 4-1 अपन 9 क्लियर है सबको यह समझ में आ गया 3 से 2 में लगाए 4 का square और 3 का square तो 1 अपन लैमडा की जो वेल्यू है वहां जाएगी R और यहां जाएगा 5 और यहां जाए 36 मतलब लैमडा की जो वेल्यू हाजाएगी 36 अपन 5 और that is equation number 1 अब सेकेंड में 4 से 3 में jump हुआ है तो अगर 4 से चलो 4 से थे और 3 में jump हुआ हो तो 1 अपन लैमडा देश की जो वेल्यू हाजाएगी और एक बड़ कॉंस्टेंट 1 अपन 3 का square 9-1 अपन गिफ और का square यह 16 ठीक यह तो ब्लैमडा याज की जो वेल्यू आजाएगी प्यारे बच्चो यहां से वन अपन लैमडा देश की जो वेल्यू हाजाएगी वह आ जाएगी 1 अ और यह 16 फ्न हाजाएगा और यह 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 16 मल्टिप्लाइट नाईन मतलब 144 थो चलो वह ब्लैमडा यास की जो बल्लट 9 और यहाँ जाएगा 7R that is equation number 2 अब किसका किसका ratio पूछा था वो lambda dash की value पूछा था तो lambda dash की value आजाएगी lambda dash वो आजाएगा 16 multiplied by 9 और 7 और R की value यहां से निकालके रख दो तो R की value निकालके रख दो तो यहाँ जाएगा 36 multiplied by 5 lambda तो इसको कट लो 4 times कट जाएगा और यह 4 4 times कट जाएगा मतलब lambda dash आजाएगा 20 upon 7 lambda अब देखो एक से अधिक ही आएगा जो तो अभी यहां तो calculation करना पड़ा हैं बड़ बहुत सारे कोशन इस concept पर भी कर सकते हो मतलब यह हुगा कि हम लोगा प्यारे बच्चों यह आप्ट गलत है C option सही है चलो कहता है गिवन देवेल्व अब रिगबर constant इस 10 की पावर 7 अब अगर इगबर सेंट अमने असाइन कर दिया कि 10 की पावर 7 अप्यारे बच्चों तो वेव नमबर आप दे लास्त लाइन ऑप बामर शेरीज पाइडोसन अब वेव नमबर आप दे लास्त लाइन आप दे बामर सेरीज़ इन हैडोजन इसक्ट्रम जंपिंग का से हाइए लेबल से जंपिंग होती है तो बामर सीरीज तब बनता है जब प्यारे बच्चों n is equal to 2 होती है और n2 is equal to 3, 4, 5, infinity से इस टाइब से जंपिंग होती है तो first line अब यह करता है last line, last line कब होती है, last photon कब generate होता है तो जब n1 की value last अगर बात करोगे last line की बात करोगे n1 is equal to 2 आएगा और n2 आजाएगा infinity, तो last transition है तो इस case में जो lambda की value आजाएगी, वा जाएगी regular constant 1 upon n1 square minus 1 upon n2 square होता है तो यहाँ जाएगा regular constant 1 upon n1 square मतलब 4 minus 1 upon यहाँ से 4 देखोगे तो वा infinity का square मतलब जो lambda की value आजाएगी, lambda की value आजाएगी, वा जाएगी 4 by r, तो this is the lambda, अब हमें करता है कि regular constant wave number हमें पूछा है, तो wave number पूछा, lambda नहीं पूछा, तो wave number जो होता है wave number, 1 upon lambda होता है बच्चों, तो 1 upon lambda is equal to r upon 4 r की value 10 की power 7 अथ 4, तो 1 0.0.25 into 10 की power 7, this is the per meter, यह 0.1 मतलब यह हम लोग का यह वाला option, यह option सही है, तो motivated रहो, energetic रहो, और बढ़ियां से पढ़ाई करो, खुस हो के, दिल में, अंदर में खुस ही होनी जाए, यार कि अंतरात्मा, question ऐसा करो कि यहां सर ने पढ़ाया, किसी ने पढ़ाया, ऐसा पढ़ो, ऐसे नहीं कि, यार किसी ने ऐसे आगे पढ़ा दिया, spectrum of hydrogen, the ratio of the longest wavelength, in limer series, to longest wavelength in warmer series, अब देखो, longest की बात कर रहा है, longest wavelength, यहीं बताया ने मैं, इसको जो मैं आपको बताया पिछली बार, वहीं बार-बार पुछा जाएगा, उसको कई तरीके से पुछा जाएगा, तो longest wavelength कब होती है, limer series में, तो limer series कब बनता है बाई, तो limer series जो है, तब बनता है, जब n1 की value 1 होती है, और n2 की value 2, 3, 4, dot, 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 infinite है, हर एक transition के लिए, एक wavelength generate होता है, तो यह कहता है, कि ratio of the longest wavelength, limer series to longest wavelength, बामर से, सबसे पहले longest wavelength कब generate होगा, एक बार यहां बना लो, समझने के लिए, मैं तुमें समझाने के लिए, तुम shortcut समझना जल्दी-जल्दी कर सकते हो, तो n is equal to 1, n is equal to 2, n is equal to 3, n is equal to 4, n is equal to 5, तो n is equal to, अगर देखो, लाइमन सिरीज तब बनता है, लाइमन सिरीज अब बनता है, जब यह इस वाले, n is equal to 1, ground state में jumping होती है, और कहां से jumping होती है, यह लाइमन सिरीज है, बामर कब बनता है, तो बामर तब बनता है, जब यह अहां पर jumping होगी, तो कहां से jumping होगी भाई, higher orbit से jumping होगी, अब देखो, longest wavelength, तो यह जो इस में जो photons निकलते हैं, उनकी जो wavelength, जो energy difference, delta e, is equal to hc upon lambda, हम लोग पढ़ चुके हैं, इस orbit और इस orbit में, जो energy का difference है, जहां से jumping होई है, that is must equal to hc upon lambda, अब lambda maximum चाहिए, तो lambda maximum तब होगा, जब energy minimum होगी, तो energy minimum कब होती है, ठीक है, energy minimum कब होती है, हम सब को पता है कि consecutive लगाता है, जो energy cells का difference हो घटता चला जाता है, तो lambda maximum तब ही होगा, जब energy difference minimum होगी, और energy difference minimum तब होगी, जब energy difference delta minimum तब होगी, जब कहां से कहां jumping होगा, n1 is equal to 1 है, और n2 is equal to 2 से jumping होगी, तो यह energy difference minimum होगा, तो energy difference minimum होगा, नहीं समझे में होगा, अगर यहां से जाओगे, तो energy levels बढ़ते चले जाते हैं, तो यह जो दो का difference है, अगर एक fix कर देते हो, और फिर अगर अलग-अलग आर्विट का difference लेते हैं, तो वो difference बढ़ता चला जाता है, तो यह जो difference है, that difference, वो minimum होती है, और यहां से लेखे infinity का difference, energy को maximum होती है, तो energy minimum तब होगे, और ऐसा transition हुआ होगा, उस वक्त energy बचो, minimum निकली होगी, और lambda maximum निकला होगा, तो उस lambda को पता करो, तो 1 upon lambda, पहले case में जो lambda max है, वो आजाएगा रिखबर constant, और 1 upon n1 square, मतलब 1 का square minus 1 upon 2 का square, ठीक है, that is 4, तो यहाजाएगा, और 4, that is 3r upon 4, that is 1 upon lambda 1, पहले case में, लाहिमन सीरीज में, ठीक है, चलो, बात में हम इसको कर लेंगे, calculate जो भी करना होगा, अब longest wavelength generate करो, बामर सीरीज में, तो लांगेश्ट wavelength in limer series to लांगेश्ट बामर सीरीज में, लांगेश्ट wavelength कर जनरेट होगा, फिर भाही कहां नहीं देखो, लांगेश्ट wavelength lambda maximum कर जब energy difference minimum होगी, और energy difference minimum होगी, जब n is equal to 2 में jumping होगा, n is equal to 3 से, तो लांगेश्ट wavelength जब n is equal to 2 तो बामर में fix है, और n is equal to, ये 3 से jumping होगी, बामर, तो इसका मतलब भी होगा कि 1 upon lambda 2 second case में is equal to rigbar constant 1 upon 2 का square minus 1 upon 3 का square, जहां पर jumping होई है, तो rigbar constant 1 upon 4 minus 1 upon 9, that is 4 और 9, यहां से इसको calculate कर लो, तो that is 5R upon 36, 1 upon lambda 2, तो यहां से lambda 2 की जो value आ जाएगी प्यारे बच्चे, वो 36 upon 5R आ जाएगी है, अब इनकी हमें ratio लेनी है, देखो ratio किसकी किसकी लेनी है, तो लांगेश्ट पर लाइमन टू बामर, तो लाइमन का इधर हम लोग निकाल लिये थे, और बामर का हम लोग इधर निकाल लिये तो इनका ratio लेलो, तो lambda 1 upon lambda 2, तो lambda 1 की value कितनी है, that is 4 by 3R, और lambda 2 की value है, 36 upon 5R, तो R ने R को खतम कर दिया, और यह 9 times में खतम हो जाएगा, तो 5 upon 27, this is the final solution, तो 5 upon 27, that is हम लोगा B option सही है, तो आई हो कि बहुत बेतर तक है कि इसमें आपको clear हो गया होगा, कि lambda maximum कब generate होगा, जब energy difference में होगा, N1 से infinity से jumping होगी, ठीक है, चलो वीडियो पहुच करो, खुद solve करें, consider the third orbit of helium, बलब helium है, उसका हमें third orbit consider करके चलना, using the non-relativistic approach, speed of electron in orbit will be, अब उस orbit में speed of electron इतना दिया हुआ, चलो, अब यह देखो, यहां से मैं आपके बहुत ही अच्छा rule मतलब बताता हूँ, मतलब यहां यार की याद रखो कि यहां नावनीट सर ने कुछ बहुत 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 बताया था, कि speed कैसे निकालते हैं, क्योंकि बहुत सारा book पड़ोगे, तो तुम confused हो जाओगे और बड़े-बड़े फार्मूले देखके पागल हो जाओगे, तो consider the third orbit of helium, किसी orbit में speed कैसे निकालते हैं, इस question से सीखेंगे आप, तो मैं आपको दो method बताता हूँ, कहीं-कहीं पे दोनों effective होते हैं, दोनों कहीं-कहीं पे try करना, एक से कम calculation करना पड़ता है, एक से ज़्यादा करना पड़ता है, तो आप दोनों करके निकाल सकते हो, तो n is equal to 1, n is equal to 2, n is equal to 3, ये, तो कहता है third orbit, ये इस orbit की बात हो रही है, ये वाला, third orbit में, अगर electron चक्कर लगा रहा होगा, तो उसकी कुछ speed होगी, उस speed की value निकालना है, और ये height helium है, और non-relativistic हमको approach सोचना है, तो पहला तो में पर रहा है direct, first method है, direct approach, direct formula ये भी कभी कभी काम आता है, और first method यहां पर आसानी से हो जाएगा, तो direct speed का formula, speed b is equal to b0, b0 z upon n, meter per second होता है, ठीक है, और v0 की value होती है, 2.18 into 10 की power 6, और z, अगर hydrogen helium है, तो z की value 2 आगया, multiply कर दूँ, और n principal quantum number 3 है, तो 3 से इसको कार दोती है, ये पार 0.73, 3 आ जाएगा, और multiplied by 2 into 10 की power 6, तो ये आ जाएगा, 14, और 6, 1.7 into 10 की power 6, meter per second, तो ये जाएगा, 1.4 into 10 की power 6 meter per second, मतलब D option, सही है, तो एक तो मेठ़़ ये हो गया, speed निकालने का, कि किसी भी आर्बीट है, आपको speed निकालना, प्यारे बच्च, तो डाइरेक्ट ये formula याद रहे, इसको लगा दो, अगर माल लो ये formula भूल गया, तो क्या गरोगे, तो अगर ये formula भूल गया, तो और बहुत सारे question में, ये वाला approach बहुत काम का होता है, अभी आपको इस need में तो कमी मिले, लेकिन अच्छे question जब आते हैं, तो ये जो approach है, ये भी बहुत अच्छा होता है, अगर इस orbit में speed निकालना है, तो इस orbit की kinetic energy लिख लो, तो इस orbit की kinetic energy क्या होती है, half mv square होती है, और हम सब को पता है कि जो total energy होती है, total energy होती है, minus times kinetic energy होती है, और ये potential energy की आद ही होती है, ये वाली relation, तो अभी मैं इस वाले relation का यूज कर लूँगा, ठीक है, तो total energy अगर मुझे निकालना है, तो total energy का formula मुझे पहले से सबको रटा हुआ, minus 13.6 N square Z square यहां से, ठीक है, तो अभी तो थोड़ा calculation इसमें जादा हो जाएगा, पर ये भी एक approach है, तो यहां से आप speed निकालना है, तो जब total energy का, इस kinetic energy, total energy, अगर देखोगे, तो total energy का जो mod है, that is equal to kinetic energy, तो यहां से आप speed निकाल सकते हो, किसी आर्बिट का, इस अगर आपको कुछ भी नहीं याद है, तो यहां से अगर मैं speed निकालना हूँ, इसका तो total energy कितनी है, 30.6 और Z square, 4 और यह N का square, 9 is equal to kinetic energy, हाफ, mass of the electron, mass of the electron 9.1 into 10 की पावर, 31, minus 31 kg, और speed V का square, तो यहां से भी speed आप कर सकते हो, किसी किसी question में यह बहुत अच्छा होता, अब ही यह वाला इस से करोगे, इस वाले के लिए, तो चलो बच्छों इस वाले question को देखते हैं, इस में क्या है कि hydrogen atom in ground state, excited by the monochromatic light, मतलब electron का hydrogen atom का ground state में है, और उसको monochromatic light से हम excited कर दिए, कितना radiation हम डाले, 975 angostron, the number of spectral lines in the resulting spectrum, अब आप सबको पता है कि अगर इस screen पे हम spectrum मनाते हैं, तो कितनी line जब वो excite हो चुका है, तो जब de-excite होगा, तो कितनी lines इस screen पे दिखेगी, वो हमें निकालना है, तो इस question से आप यह सीखोगे, कि spectral lines कैसे calculate करते हैं, और इसका मैं बहुत ही आसान तरीका बताता हूँ, basically मैं दो method बताता हूँ, और दो रो method से आप जो भी आपको अच्छा लगे, वो कर लेना, तो देखते हैं, इसका क्या मतलब है, पहले समझने की कोशिस करो, जैसे यह energy level है, यह this is the energy level, यह degrees होता चला जाता है, n is equal to 1, n is equal to 2, और n is equal to 3, n is equal to 4, और n is equal to 5, इस तरह से energy level है, तो जब electron अपना हमारा कहा है electron है, ground state में है, प्यारे बच्चों यहां से है, अब electron यहां से है, जब उपर जाएगा, कहीं पर भी उपर जाएगा, हमको नहीं पता कहां गया, तो कहीं उपर जाएगा, जब d excite होगा, तो photons generate करेगा, तो कितने photons generate करेगा, इसी question को अलग अलग तरीके से पूछा दा सकता है, कि अगर यहां से, यहां से जब electron d excite होगा, तो screen पर कितने लाइन दिखेंगी, या इसी को यहां से कितने number of photons निकलेंगे, कितना transition हुआ होगा, या यह कर सकते हो, आपकी कितनी wavelength निकली होगी, कितनी frequency निकली होगी, सबका meaning यह कही है, तो अब यहां इसको हम एक बार लिखेंगे लेते हैं, कि number of photons generated, photons is equal to number of wavelengths, number of wavelength generated, कितनी wavelength निकली होगी, number of frequency, number of frequency, इस चीज़ को आप समझ लो, कितने transition हुए होगे यहां पर, number of transition, number of transition, is equal to number of lines, number of lines, इन सबका meaning एक ही है, क्योंकि जब electron इधर जाएगा, तो ऐसे तो जाएगा ही नहीं यार, तो यहां पर जो wavelength है, ओ, monochromatic radiation, electron is excited by, इस electron को जो हम energy दिये हैं, उस energy की wavelength कितनी है यार, उस energy की wavelength है, नाइन हंडेड सेवंटी फाइफ एंगर स्टॉन, तो सबसे पहले मुझे यह पता करने हैं पड़ेगा बच्चों, कि यह electron excited हो कि किस वाले energy level में, या किस वाले आर्बिट में गया है, तो यह बात तो हमें पता ही नहीं है, कि किस वाले आर्बिट में जम्प किया है, तब ही तो हम निकाल पाएंगे, number of line या transition कितना होगा, या कैसे वापस आएगा, या कितने photons निकलेंगे, यह जो photons है, number of photons निकाहूं बच्चों, यह maximum photons है, maximum photons, ठीक है, जब वो deep side होगा, तो maximum कितने photon आएंगे, तो इस बात को पहले मैं पता करूँगा, कि excited होगे गया कहा है, जब इसको इतनी energy का lambda दिया गया, तो इस बात को पता करने के लिए, बच्चों हमारे पास दो तरीके हैं, basically दो method, पहला यह है कि देखो, जब wavelength अगर यहाँ से lambda दिये हो, तो basically इस बात को पता कर सकते हो, energy दिये हो ना, तो इस वाले formula से calculate कर सकते हो, देखो, spectral line पता करने के दो तरीके हैं, बढ़ा हमें यह पता करना पढ़े कि गया गया, तो energy delta E is equal to hc upon lambda, ठीक है, energy delta E is equal to hc upon lambda, इतनी energy दे दिये, तो यहाँ हमारा चला गया, तो जब यह हमने यहाँ, मतलब जब वापस आएगा, तो इतनी energy radiate कर देगा, तो यहाँ से energy difference calculate कर लेते हैं, तो energy difference is equal to hc का इंगर स्टाउन में हैं, तो इंगर स्टाउन में कैसे लिखते हैं, यह सी की बेलू 12 number 420, याद कर लो, यह सी बर्मा problem 12 number, और 400 उसका answer 420 होता है, ऐसे याद कर लो, एंगर स्टाउन में, और lambda is equal to 975, तो जब इसको calculate करोगे, देखो calculate करो, कितना energy difference आ जाता है, लेट अस calculate इट, तो इसको calculate करोगे, तो 12.75 आ जाएगा, इसको 12.75 electron volt, तो यह जो energy level, इतनी जो energy है, वो energy difference create हो गई, अब तुम्हीं यह देखना पड़ेगा, कि इतनी energy difference कहां मिलेगी, जो 1 वाला सेल है, इसमें energy कितनी होती है, माइनस 13.6, 2 वाले में माइनस 3.4, और बोला उन्हें याद कर लेना, 1.5 electron volt और 0.85 electron volt, ठीक है, और और भी यह, तो अगर देखोगे, तो 12.75 electron volt, इसमें तो आयेगा नहीं, इसमें तो 10.2 आता है, तो इसमें भी नहीं आएगा, तो यह जो energy difference है, वो 4 वाले में आ जाएगा, मतलब electron, यह जो energy, यह जो lambda डाले हो, incident energy, वो energy पाके, energy level 4 में गया होगा, समझ रहें ना, energy यह जो difference है, delta E, that is the difference of the, E4, E4 minus E, E1 के बीच का difference है, तो E4 कितना है, minus 0.85 और, यह plus कर दो, 13.60, तो यह जो difference है, इतना difference to 0.75, हमें मिल जा रहा है, तो यह वाली difference मिल जा रही है, तो बरावर यह बात हमको समझ में आ गया, कि यह 4 में चला गया, तो जब 4 में चला गया, तो अब number of lines पता करने के लिए, हमारे पास दो तरीके, पहला तरीका है, आपको formula याद हो, और दूसरा तरीका है, आप basic से कर सकते हो, logic से कर सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे, आप कर ले रहा, तो यह बात तो पता चल गया, कि n is equal to 4 में चला गया, प्यारे बच्चों, तो यहां से number of, पहले n1 में था, और अब पहले n1 में था, आवे n2 की value 4 हो गई, तो जब वापस आएगा 4 से देखो, तो पहला method यह है, first method यह है, first method basic है, तो first method basic से हम transition से calculate कर लेते हैं, तो अब यहां पे n is equal to 1 है, n is equal to 2 है, n is equal to 3 है, n is equal to 4 है, प्यारे बच्चों, तो 4 से 1 में कैसे आएगा, हमें इस दुनिया में किसी को नहीं पता हूँ कितने रास्ते से आएगा, बट maximum कितना हो सकता है, वही number of photon या number of wavelength या number of transition होगा, तो पहला तो रास्ता यह हुआ, ऐसे आगया, direct आना यहां है, ground में आना भई, तो पहला तो रास्ता यहां से हो गया, और हर एक transition में एक photon generate करेगा, एक wavelength, एक frequency generate करेगा, तो एक, दो, तीन, चार हो गए, अब तीसरा तरीका यह है कि यहां से इसमें आया, और फिर इसमें आया, इसके अलामा कोई possibility ही नहीं है, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो number of spectral lines या number of photons जो आजाएगा, number of photons या number of lines जो आजाएगा, number of lines उसकी जो value आजाएगी प्यारे बच्चों, वो 6 हो जाएगी, पहला तरीका है हुआ, दूसरा method है, second method, आप formula याद कर लो, second method है, अगर N1, N1 से कहां जम कर गया है, N2 से, तो N1 से अगर N2 में जम किया है, तो number of lines जो होती है, number of lines वो होती है, N, N-1 और divided by 2, तो अभी N की value कितनी थी, यहाँ N1 की value कितनी है, N1 की value पहले किस में था है, N1 की value 1 थी, और N2 की जो value है, वो N हो गई, मतलब N में ground से, जब ground से excited हो की जाता है, तो यह formula लगाते है, अभी मैं आपको बता रहा हूँ, यह को और formula, तो यहाँ पहले कहां, ground से गया न, तो ground से गया, तो 4 में गया, तो 4 minus 1 और divided by 2, तो यह आजाएगा 2, that is 2 multiplied by 3, that is 6, लेकिन कोई जरूरी नहीं है, कि अगर N is equal to 4 से माल लो, कभी-कभी ऐसे difficult सवाल आ जाते हैं, यह additional है, कोई आपको जनरली बताएगा नहीं, पड़े यह है, इसको note कर लो, important, एक बात है, कि कभी-कभी electron, higher orbit में excite होगा, और वो push देगा, कि higher orbit excite होगे, किसी lower orbit में ground में नहीं आता, किसी lower orbit में आता, तब कितनी line generate होगी, बात नहीं समझ में आया, जैसे माल लो, पहले electron N is equal to, N1 is equal to 5 में था, तो अब N1 is equal to 5 से, N2 is equal to 2 में आ गया, ground में नहीं आया, तो इस case में number of lines जो होती है, number of lines जो होती है, N1 minus N2 plus 1, और N1 minus N2, और divided by 2, यह वाली चीज़, तो यह एक formula है, जब higher मालो, अब higher value आ गया है, higher value मालो, N is equal to 10 में था, अब N is equal to 10 से पहले, excited energy level 10 में था, 10 से 3 में जम कर गया, तो जब value लंबा हो जाएगा, lengthy हो जाएगा, तो उस वक्त कैसे calculate करोगे, तो उस वक्त यह वाला formula calculate करोगे, अब इसमें N2 की value 1 रख दोगे, तो यह देखो पहले वाला formula मिल जाएगा, ठीक है, तो यह कब लगता है, जब higher energy level से ground में न, इकिसी बीच में आता है, intermediate state में, यह कब लगेगा, जब higher energy level से ground में आएगा, और यह तो दोनों के लिए लगेगा, calculate कर सकते तो कर लो, तो इसका answer, इसका answer कितना हो गया, देख लो इसका answer, हम लोग का प्यारे बच्चों, तो यह answer हम लोग का 6 हो गया, तो आई होग कि यह better तरीके से clear हो गया होगा, तो चलो, start करते हैं, the ratio longest wavelength, अभी इसमें क्या पूछा है, कि हमें longest wavelength निकालना है, corresponding to Lyman and Balmer series in hydrogen spectrum, अब देखो, hydrogen spectrum में longest wavelength कब बने गया, तो longest wavelength जब अगर कोई electron है, लाइमन कब बनता है, यह देख लो, यह n is equal to, यह 1 है, यह 2 है, यह 3 है, 4 है, 5 है, 6 है, तो लाइमन कब बनता है, जब ग्राउंड, जब हाइयर आडविट से, ग्राउंड में jumping होती है, यहां से, अब मतलब हाइयर आडविट से, जब ग्राउंड में jumping होती है, यहां से तो जो photons निकलेगा, लाइमन सीरीज wavelength है, अब यहां से बामर कब बनती है, जब n is equal to 2 में jumping होती है, यह आई हो कि यह सब को पता होगा, आई हो कि यह सब लोग यादते होंगे, कि यहां से, आई हो कि यहां से जब 2 में jumping होगी, तो बामर बनेगा, और यह लाइमन बनेगा, यह clear है, अब देखो, तो लाइमन में maximum wavelength, जो lambda निकला, वो maximum में चाहिए है, तो जो energy difference, energy difference, that is, एसी अपन लेमडा है है, तो energy difference यह वाली, जब minimum होगी, तभी तो lambda यह वाला, चीज maximum होगा, बात समझ में आ गई, तो हमें longest wavelength निकालना है, जब electron d excite होगा, तो energy निकलेगी, frequency निकलेगा, wavelength होगा, वो maximum कब होगा, जब energy difference minimum होगा, अब आपको यह बात पता करना पड़ेगा, कि energy difference minimum कब होती है, तो energy difference minimum तब होगा, देखो, जब यहां से, अगर मैं इधर से उपर जाता हूँ, तो total energy electron की increase होती है, ठीक है, और यह जो conjugate difference होता है, दो, दो सेल के भी, जो conjugate difference होता है, यह वाली चीज़ जो बना रहा हूँ, ठीक है, conjugate difference, वो decrease होता चला जाता है, ठीरी में हम लोग पढ़े हैं, तो यह conjugate difference decrease होता चला जाता है, बट अगर किसी एक आर्विट से हाईयर आर्विट का difference लेते हैं, तो वो बढ़ता चला जाता है, ठीक है, यह सारी theoretical मैं discussion करता हूँ, बहुत डीटेल में, ठीक है, साइद आपके teacher with nature discuss नहीं किये होंगे इसको, तो यह यहाँ से, यह जो difference है, that is minimum होता है, तो हमें minimum, लाइमन में minimum होता है N1 से N2, फिर यहाँ से जो difference है, यह वाली जो difference है, degrees होती, डेल्टा E, दो कंजिग्रीटी में, वो degrees होता चला जाता है energy level, तो degrees होते चला जाता है, हमें minimum चाहिए, तो minimum के लिए, longest wavelength, lambda maximum चाहिए, तो energy difference minimum होगा, तो लाइमन में minimum होगा, हाँ देखो, लाइमन में जो minimum होगा, वो होता है, इस वाले और इस वाले में difference, N1 is equal to 1 से N2 is equal to, 2 से jumping होई, तो energy difference minimum होगा, अगर 3 से 1 में jumping होई, तो minimum नहीं होता है, थोड़ा सा और ज्यादा होगा, और 4 से 1 में jumping होई, थोड़ा और ज्यादा होगा, और infinity से 1 में jumping होई, तो सबसे ज्यादा energy difference होता है, ठीक है, चलो, तो 1 upon lambda, lambda 1 लाइमन में में, रिखबर constant और hydrogen है, क्या है, hydrogen नहीं है, तो कोई बात नहीं, RZ square is equal to, 1 upon 1 का square, minus 1 upon 2 का square, तो यह आ जाएगा, और अपान lambda 1 प्यारे बच्चों, तो RZ, आई हो कि यह सब लोग calculate कर लेंगे, 5 और, that is 4 upon 5, ठीक है, तो, यह, यह 4 होगे न, यह 3 upon 4, तो 3 upon 4, basically हमें मिल जाएगा, यह वाली चीज, 3 by 4, तो इसको यहीं रहने देते हैं, lambda 1 की जो value आजाएगी, that is 4 upon 3, RZ square, यह जो lambda 1 की जो value है, इतनी हमें आगे चलो, अब इसी तरह से lambda 2 calculate करो, तो lambda 2 calculate करोगे, तो again आजाओ, बामर सीरीज में आजाओ, तो बामर सीरीज में जो है, energy minimum होगी, delta E minimum होगा, कब होगा भाई minimum, बोलो, कहां से jumping होगी, जब jumping होगी, प्यारे बच्चे हो, N1 is equal to 2 तो fix है, और N2 is equal to 3 से jumping होगी, तो 1 upon lambda 2 is equal to, RZ square, और 1 upon 2 का square, minus 1 upon 3 का square, तो यह इसको हम लोग calculate कर लेते हैं, देख लेते हैं, कितना आता है, तो finally यह ज़ाएगा, RZ square is equal to 1 by 4, 1 upon 9, और यह ज़ाएगा, 5RZ square upon 36, देख लेंडा 2 upon, is equal to 36, is equal to 5RZ square, इस इस दे लेंडा 2, अब आपको ratio किसका किसका पूछा, लाइमन का सी, देखों, यहाँ ratio किसका पूछा, लाइमन टू बामर पूछा, तो लाइमन यह रहा लैमडा 1 लाइमन में डिवाइड का तो लैमडा 1 अपन लैमडा 2 तो लैमडा 1 कितना वाइब 4 और 3RZ स्कौरर और यह जाएगा 5RZ स्कौरर डिवाइड वाइड थर्टी सिर्स अर्जे ने आर्जेड को खत्म कर दिया और 9 टाइंस कजिदा तो 5 अपन 27 इसका फाइनल सलूशन है तो आई होप कि आपको यह बात के लिए हो गया होगा कि 527 डैट इस दी ऑप्षन सही है कि चलो यह कहता है एक इलेक्टरान हाइड्रोजयन इतम में से एंट ट्राणजीशन हैं एक एनेवन एंटू कोई अंट्व अनजी लेवल है हमको नहीं पता है कि यह बात कलियर है कि ट्राणजीशन किया है n1 into principal quantum number of two state assume that Bohr model valid the time period of the electron in initial state eight time the time period in the final state अब देखो time period जो पहला n1 into the possible value of the transition तो पहले कहां था इनिशियल इलेक्ट्रान कहां था इनिशियल इलेक्ट्रान एन वन इस उकल टू एन वन में था एन वन हमको नहीं पताई और फाइनली कहां चला गया यार फाइनली एन टू में चला गया ठीक है यह transition हो गया फार इक्जामपल अगर energy level इस टाइब से जा करते हुआ एन इस उकल टू टू एक्चली सरकल में बना देते हैं तो ज्यादा आपको इसमें फील आएगा क्यों कि time period के बारे में discussion हुआ है तो यह nucleus है प्यारा सा और यह इसके अंदर यह इस तरह से orbit है तो यहां से electron पहले N1 में था मालो अब यहां से कहीं N2 में जम कर गया यह तो यह कह रहा है जब N1 में था electron तो उसका time period मालो T1 था अब जब N2 में आया तो उसका time period T2 हो गया तो यह कह रहा है कि initial state यह देखो time period of the electron in the initial state मलब T1 is equal to 8 times T2 T1 is equal to 8 times T2 क्या यह बात सही होगा T1 is equal to 8 times T2 obviously जब यहां higher orbit में होगा तो velocity कम होती है तो time period जादा होता है ठीक है तो टीवर 8 times जब पास में आ जाएगा तो तेजी से गोंता है time period कम हो जाता है तो यह एक वे question सही है चलो तो यह कहता है वो possible transition कौन सा होगा इसमें से तो यह बात कैसे calculate करें तो यह बात हमें calculate करने के लिए यह जो condition है इस किसी condition से question solve होगा इस condition को हम लोग solve कर लेंगे तो यह हमारा प्यारे बच्चों question radius है तो यह जो distance है distance टू पाई आर पूरा आर्क और distance टाइम क्या होता distance अपानी स्पीड है तो पूरा सरकंब्रेट टू पाई आर और लीनियर स्पीड से डिवाइड कर जीए तो यह टाइम की रेड़ा जाएगा अब यहां से आर और भी की वेलू रग दोगे तो principle quantum नंबर रिलेट हो जाएगा क्योंकि आर और भी principle quantum नंबर पर डिपेंड करते हैं एनर्जी लेबल है एनर्जी लेबल पर डिपेंड करते हैं तो आर की वेलू हम सबको पता आर की वेलू आर नॉट एन स्कॉयर अपान जेड है और हाइड्रोजन है तो जेड की वेलू 1 हो होता है भी नॉट और जेड अपान यह सब वेलू याद रगलो यह बहुत इंपोर्टेंट है यार एटॉमिक स्ट्रक्चर पड़ है भी नॉट की वेलू 2.18 इंटू टेन की पावर 6 जेड और अपान एन तो जेड की वेलू 1 है तो भी इस इन्वर्सली प्रपोर्शनल यहां से मुझे प्यारे बच्चों पता यह बात पता चल गया कि भी और आर प्रिंस्पल क्वांटम नंबर पर कैसे डिपेंड करते हैं तो टाइम बाकि सारे कॉंस्टेंट है तो टाइम प्रेड प्रपोर्शनल हो जाएगा एन की पावर क्यू तो यह दोनों यह दोनों ल डूसरा जो लोवर आर्बिट का डबल है अब इस कंडिशन से ओप्शन चेक कर लो इस कंडिशन से ओप्सन चेक करो तो इस condition से आपके पहला आर्बिट जो है, दूसरा आर्बिट इसका double होगा क्या higher आर्बिट है 6 यह है ही नहीं, n1 जो है यह इसका 3 गुना है option गलत है, यह भी यह भी गलत है, ठीक है n1 is equal to 8, यह भी गलत है यह देखो, यह option d सही है, ठीक है, n1 is equal to 2 times n2 है क्योंकि 2 और n2 की value 2 है, तो यह जाएगा 4 ठीक है, तो I hope कि आपको clear हो गया होगा चलो, next, यह एक question है इस type के question मैं बता दूँ प्यारे बचों, बार बार पूछा जाता है exam में, अगर मैं जितना पढ़ाया हूं modern physics, atomic structure semiconductor, यह जितना मैं पढ़ा दूँगा, उतना कर लोगे, तो तुम्हारा कभी कोई question गलत नहीं हो सकता उसे बार कभी जाएगा नहीं सकता, यार मेरे पढ़ायोगे से, तो electron in hydrogen atom jump from the third excited state to second excited state, तो electron जो है, jump किया है, first third excited state, अब आपको समझने की कोशिश करो, तो आप इधर समझने की कोशिश करो, तो आप इधर समझने की कोशिश करो, बहुत सारे बच्चे इसमें डाउट होते हैं, तो यह one, two, और यह इस टाइप से, इधर साइपने होता, तो यह energy level one होता है, और यह two होता है, यह three, और यह four, और यह five, और यह six, यह बार-बार हम यूज करेंगे, लेकिन यह तो यह जो चीज है, वो आरबिट है, आरबिट नाम दे दो, या energy level नाम दे दो, बात बराबर है, इनका नाम energy level दे दो, बात बराबर है, अब excited state कहां से start होता है, यह जो है, यह वाली जो है, वो first excited state है, यह first excited state है, मतलब energy level 2 जो है वो first excited state है और ये जो है वो second excited state है second excited state है और ये third excited state, ये fourth excited state और ये fifth excited state मतलब जो sixth energy level है वो fifth excited state है ये बात आपको समझ में आ गया होगा तो कहां से कहां गया है third excited state to second तो third excited state कौन सा होगा यार तो ये देखो ये first second third तो third excited state से second excited state में गया है और second excited state ये वाला चीज है ये पहला transition यहां से हुआ है ये second excited state है तो ये पहला transition हुआ और इस transition में कुछ wavelength जनरेट हो गई उस wavelength का नाम है lambda 1 मतलब n is equal to n1 is equal to कहां से कहां jumping हो गई है देखो four से three में jumping हो गई है यह पहला jumping हुआ है तो अब मैं lambda निगाल लूँगा इसका और second excited state to first और second transition हुआ देखो second excited state कहा यार यह second excited state इसको मैं दूसरे color से लिख देता हुआ और भी मेरे पास कलर है किस काम के यूज होंगे तो यहां से प्यारे बच्चों यह वाली चीज सेकेंड excited state to first चला गया तो इसमें भी wavelength कितना निकल गया photon जो generate हुआ उसकी wavelength lambda टू है कहां से कहां ट्रांजिशन हुआ एनर्जी लेवल के टम में बात करो होगे तो यह लैमडा वन और लैमडा टू की रैसियो निकाल नहीं है तो आई होग कि यह कोश्चन आपको बहतर तरीके से समझ में आ गया होगा और यह रैसियो आप निकाल सकते हो अराम से बड़े अराम से तो पहले कैस में कैल्कुलेट करते हैं डी वन अपान लैमडा वन इस उकल टू हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन यह ना और कोई भी होगा तो रैसियो लेना बार में कट जाएगा तो आर जेड और कहां से कहां तक जंपिंग हुई है? 3 में जंपिंग हुई 3 अस्कवार माइनस वन अपान 4 का अस्कवार तो यह जाएगा और और नाइन उन आपन यह 16 तो यह जाएगा ठीक है? 9 और ये 16, 7R ठीक है, 7R अपन 9, 144 बट 144 मैं नहीं लिखूंगा, बाद में काट दूंगा, तो lambda 1 is equal to 9 multiplied by 160 और 7R, तो ये आजाएगा lambda 1, प्यारे बच्चो, चलो, तो lambda 2 उसी तरह से calculate कर लो, तो 1 upon lambda 2 is equal to R, रिग्बवर constant, 1 upon, कहां में jumping होई है, 2 का square minus 1 upon 3 का square, तो R is equal to 1 upon यहां से आजाएगा, 4 minus 1 upon 9, that is 5R upon 36 तो ये आजाएगा, lambda 2 की जो value आजाएगी, प्यारे बच्चो, हो आजाएगी 36 upon 5R, this is the lambda 2, अब मेरा कोई काम ही नहीं रहा है, अब lambda 1 से lambda 2 में divide कर दूँगा, यही हम लोग का काम है, तो lambda 1, lambda 2 से divide कर दूँ, तो lambda 1 upon lambda 2 से divide कर दूँ, तो lambda 1 कितना था, 9 multiplied by 16 और यहाजाएगा, 7R और यह था 5R और यह divided by 36, तो R ने R को, ठीक है, और यह 4 टाइम्स कर जाएगा, और यह फिर से यह 4 टाइम्स कर जाएगा, तो 20 upon 7 इस इस दा फाइनल सलूशन, तो 20 upon 7, प्यारे बच्चों, इसका फाइनल सलूशन है, देख लेते हैं, कोई मैच किया, तो 20 upon 7, D आप्सन मैच कर रहा है, कभी-कभी NEET या J के एक्जाम में, हम बहुत जल्दी-जल्दी question solve कर देते हैं, और मैच कराते हैं, कोई option ही नहीं मैच करता है, तो हमें अपनी गलतियों को improve करना है, अब यहां देखो, एक electron है, बहुत ही बहतर question है, यह इस question को समझने की question करना, बहुत कम लोग इसको depth में समझा, पाएंगे यह समझ पाएंगे इसको, ठीक है, electron in hydrogen, atom passes from the fifth energy level to passes from fifth energy level to ground energy level, जलो fifth energy level, पहले electron कहां से, कहां से, कहां, transition हो गया, फिप्त से, वन में चला गया, energy level, फिप्त से, वन में चला गया, और velocity of the atom acquired as a result of photon emission, अब जो atom है, उसकी velocity निकालना है, समझने की कोशिस करना, इसमें, बहुत अच्छी बात है, वो मैं आपको समझाऊंगा, अब देखो, यहां से, फिप्त, यह n2 की value हो कहीं फिप्त में था, और कहां चला गया, n1, मतलब lower orbit, n1 में चला गया, तो यहां से, देखो, पहले की समझने करना, यह नुकलियस है, और यह atom है, ठीक है, यह नुकलियस है, और यह atom है, यह पूरा atom माल लो, ऐसे atom माल लो रखा हुआ है, यह ground पर ऐसे atom रखा हुआ है, तो यहां से, अगर कोई electron है, जो फिप्त energy level में, यह an5 है, और a n is equal to 1 है, बीच में मैं छोड़ देता हूँ, तो यहां से अगर कोई electron transition करता है, समझने की कोशिश करना, तो वो क्या करेगा, इस process में एक photon निकलेगा, एक photon निकलेगा, एक direct transition हुआ, तो एक photon निकलेगा, तो उस photon की अपनी velocity है, उस photon का अपना momentum है, उस photon की अपनी wavelength है, क्योंकि photon एक particle है, तो इस photon की वज़े से जो atom होता है, वो अगर atom पीछे नहीं जाएगा, atom पीछे require नहीं होगा, तो momentum conservation physics का गलत हो जाएगा, ठीक है, तो अगर कोई मतलब यह है, तो अगर photon isn't it हुआ, photon इधर जा रहा है, तो atom को इधर जाना पड़ेगा, इसको हम बोलते है, है require, require velocity, और यही velocity यहाँ पूचा जा रहा है, इस velocity को मैं नाम दे देता हूँ, V dash, तो V dash क्या है, atom इधर V dash से जाता है, बट अगर आप depth में, बहुत depth में पढ़ोगे, तो आपको यह बात पता चलेगा, कि जंदरली हम इसकी V dash की बात नहीं करते हैं, क्यों नहीं करते हैं, हम लोग calculate करके देखे हैं, आप भी अगर कभी क्यों मौका मिले तो calculate करना, जो atom की जो velocity होती है, वो बहुत ही कम होती है, atom की जो velocity बहुत कम होती है, atom की momentum बहुत कम होता है, और यह जो photon है, बहुत छोटा particle है, तो बहुत कम momentum दे पाता है इसको, तो जो velocity V dash आती है, this is very very less than B, तो 99% case में हम इस velocity को ignore कर देते हैं, neglect कर देते हैं, पर यहाँ पर यह velocity neglect नहीं करना है, यहाँ पर यह velocity calculate करनी है, तो बढ़िया question है, अच्छा question है, चलो, इस question समझ में आ गया, तो चलो अभी अगर हम यह question समझ में आ गया, तो हम इसको calculate कर लेते हैं, सबसे पहले, momentum conservation लगा द magnitude, direction में तो अपर हो जड़ेगा, क्योंकि initially atom क्या था, rest में था, तो अगर initial rest में था, initial momentum 0 था, तो final 0 होने के लिए, अगर photon इधर जा रहा, तो atom को इधर जाना पड़ेगा, तो इन दोनों का magnitude, momentum P dash P के equal होगा, अब atom का momentum, atom का जो mass है, वो दिया होगा, यहाँ पर, यह, क्या भ energy level, energy of the atom requires the result of emission, तो यहाँ पर mention नहीं किया है, atom का mass, पर बिना atom के mass के हम इसको calculate नहीं कर सकते हैं, देखो, यहाँ पर M के atom में solution है, तो यह मैं atom का mass मुझे चाहिए, तो atom का mass मैं M लेता हूँ, तो इसकी velocity momentum, और इसका momentum, photon की momentum कैसे calculate करते हैं, photon की momentum is equal to P is equal to H upon lambda, या पढ़के होगे, ठीक है, डी ब्रॉगली wavelength, डी ब्रॉगली में आया होगा, तो इसकी momentum हो जाएगी, एच अपान, लेमडा, तो जो finally हमें V dash चाहिए था, वो यह अच अपान, M, लेमडा, तो यह जो solution है, वो ही हमारा सही है, बट, लेमडा के term में solution नहीं है, solution is not given in the term of lambda, तो रिगबर constant और H के term में है, तो इसका मतलब यह हुआ कि मुझे, लेमडा को रिप्लेस करना पड़ेगा, तो लेमडा को कैसे रिप्लेस करना पड़ेगा, लेमडा क्या है, तो लेमडा वह photon की wave length है, जो deep side जो इलेक्टान हुआ तो निकला है, तो उसको हम नि 25 से गया है, तो यह आजाएगा 24R upon 25, इसका मतलब यह हुआ, प्यारे बच्चों, कि इसका मतलब यह हुआ, यहां से मैं calculate कर लेता हूं, इसका मतलब यह हुआ कि जो वेलू है, वो आजाएगी 24 upon 5, तो यहां जब मैं रख दूंगा, तो यह जो दिखेगी, वह आजाएगा 24 आर, एच, प्लांक्स कॉंस्टेंट, डिवाइड कर दूं, 25M, इस इस दा, फाइनल सलूशन, तो यह यहां से आप देख लेते हैं, कि 25 upon 24, एच आर, 24HR, डिवाइड बाइड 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 फाइड, तो 24HR, डिवाइड बाइड यह हमारा first option match कर रहा है, बाकी गलत है, ठीक है, the mass is not mentioned here, आप note कर लेना, mass होना चाहिए, the transition from the state N23 in a hydrogen atom like result in ultraviolet radiation, अब देखो, एक transition हो गया, कहां से कहां तक transition हुआ है, थीरी से 1 तक गया, पहले excite energy level था, वो थीरी था, थीरी से 1 में हो गया, तो ultraviolet radiation निकला, हमेशा visible नहीं निकलती है, हमेशा color नहीं निकलेंगे, ठीक है, तो color निकलने के कुछ reason होते हैं, बामर सिरीज में निकलते हैं, बड़ ये बामर सिरीज तो नहीं बनेगा, ये N is equal to 3 में, तो ये लाइमन बनेगा, अब देखो, ultraviolet region हम सबको पता है, पहले तो आप याद कर लो कि जो लाइमन सिरीज है, लाइमन सिरीज में, ठीक है, ultraviolet region, ultraviolet radiation, मनलब ultraviolet radiation की wavelength या frequency निकलती है, और बामर सिरिज में, बामर सिरिज में वीजिवल मलब कलरफूल निकल सकता है और लाइमन बामर पासेन और उसके बाद पासेन फुंड और ब्रेकेट ये सब इंफरारेडरे रीजन में आ जाते हैं तो यह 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 तो यह जो थिरी में jumping होई ये पासेंट सीरीज है ठीक है पहले electron कहां था 4 से एगर थिरी में jumping होई है तो कौन सा सीरीज बनता है पासेंट सीरीज और पासेंट सीरीज का कौन सा radiation रिमिट करता इंफ्रारीडर रैडियेशन दैट इस डी ऑप्सन सही है तो याद कर लें आपको theoretical कोश्चा